ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 15 अप्रैल 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, ये संगम युग उत्तम ते उत्तम बनने का युग है। इसमें ही तुम्हें पतित से पावन बन, पावन दुनिया बनानी है। प्रश्न है, अंतिम दर्दनाक सीन को देखने के लिए मजबूती किस आधार पर आएगी? अंतिम सीन तो दर्दनाक होगी ना, और हमें उसे देखना है। जैसे सारी दुनिया उस सीन को देखकर त्राही त्राही करेगी, अगर हम भी त्राही त्राही करें तो हमारी अंतमति सोगति बिगड़ जाएगी। तो बाबा कहते हैं हम बच्चों को अंतिम सीन को साक्षी होकर देखना है, तो उस दर्दनाक सीन को देखने के लिए मजबूती किस आधार पर आएगी? तो बाबा उत्तर में कहते शरीर का भान निकालते जाओ। जितना शरीर का भान निकला हुआ होगा, देह और देह की दुनिया से लगाव मुक्त होंगे। देह से लगाव मुक्त होंगे तो देह की दुनिया से भी होंगे, तो फिर अंतिम सीन में भी सेक नहीं आएगा। अंतिम सीन बहुत कड़ी है। बाप बच्चों को मजबूत बनाने के लिए अशरीरी बनने का इशारा देते हैं। अभ्यास क्या करना है? देह का भान कैसे निकलेगा? बार बार अशरीरी बनने का अभ्यास करें। जैसे बाप इस शरीर से अलग हो तुम्हें सिखलाते हैं, ऐसे तुम बच्चे भी अपने को शरीर से अलग समझो, अशरीरी बनने का अभ्यास करो। शिव बाबा की बुद्धि में क्या रहता कि ये शरीर अलग है, मैं अलग हूँ, मैं इस शरीर का मालिक भी नहीं हूँ। और फिर बाबा पाठ बजाते। ऐसे हम भी अपने आप को शरीर से न्यारी आत्मा समझने का पुरुषार्थ करें।
बुद्धि में रहे कि अब घर जाना है, और घर कैसे जाएंगे, है ना, जैसे आए थे नंगे वैसे जाएंगे। तो इसलिए इस शरीर से अपनी बुद्धि को निकालते जाना है। मैं ज्योति बिंदु आत्मा अशरीरी, उस भान में बैठना है। पक्का अच्छा अभ्यास होगा तो शरीर का भान निकला हुआ होगा और एकदम से फिर उस समय घर जा सकेंगे। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चे हैं तो जिस्म के साथ, है ना, अब आत्मा है तो अभी शरीर के साथ, बाप भी अभी जिस्म के साथ हैं। बाबा भी तो ब्रह्मा बाबा के तन में बैठ मुरली चला रहे हैं, साकार वाणियाँ तो तन में बैठकर चला रहे हैं ना। इस घोड़े व गाड़ी पर सवार हैं और बच्चों को क्या सिखलाते हैं, जीते जी मरना कैसे होता है। तो शरीर नहीं छोड़ना है, लेकिन बुद्धि से बिल्कुल अशरीरी आत्मा स्वयं को निश्चय करके बैठना है। और कोई ये सिखला ना सके सिवाय बाप के, क्योंकि बाबा शरीर में पाठ बजाते हुए भी कैसे रहते, बिल्कुल देह से न्यारे। तो बच्चे को भी बाबा बाबा सिखलाते कि शरीर में बैठे पाठ बजा रहे हैं, लेकिन समझो कि मैं तो आत्मा हूँ, अशरीरी हूँ। बाप का परिचय सब बच्चों को मिला है, वो ज्ञान सागर पतित पावन है। ज्ञान से ही तुम पतित से पावन बनते हो। ज्ञान के बिना तो पतित और पावन का अंतर ही नहीं मालूम होता। और फिर बाबा योग का भी ज्ञान देते, पतित और पावन का भी ज्ञान देते, तो उस आधार से ज्ञान के बिना पतित से पावन नहीं बन सकते। और पावन दुनिया भी बनानी है, है ना, एक तो बनना भी है, फिर बनानी भी है, तो सेवा भी बड़ी सब्जेक्ट है। इस पतित दुनिया का ड्रामा प्लान अनुसार विनाश होना है। और पतित दुनिया कोई छोटी तो नहीं है ना, इतनी बड़ी पतित दुनिया, जहाँ तक आंखें देखती हैं सारी दुनिया पतित। तो इतनी बड़ी दुनिया का विनाश होना कोई ऐसे सहज दृश्य तो नहीं होगा। सिर्फ जो बाप को पहचानते हैं और ब्राह्मण भी बनते हैं, वही फिर पावन दुनिया में आकर राज्य करते हैं ना। फिर पावन दुनिया जब आएगी तो राज्य कौन करेंगे? बाप का जो बने, ब्राह्मण बन पावन बने, पावन दुनिया बनाई, वो राज्य करेंगे। बाकी कहाँ जाएंगे? बाकी घर में बैठेंगे।
पवित्र बनने के लिए ब्राह्मण भी ज़रूर बनना है, क्योंकि जब तक शिव बाबा का ना बने ब्रह्मा मुख द्वारा, तब तक तो पतित और पावन का अंतर ही नहीं मालूम। ये संगम युग है ही पुरुषोत्तम, अर्थात उत्तम ते उत्तम पुरुष बनने का युग है ना। बाप का बनकर, बाप से पढ़कर अगर धारणा करें, बाबा की श्रीमत पर चलें तो उत्तम ते उत्तम बन जाएंगे, क्योंकि बाबा है ही पतित पावन, बाबा है ही मनुष्य से देवता बनाने वाला। कहेंगे है ना, दुनिया में क्या कहेंगे, देखो कहेंगे उत्तम तो बहुत साधु संत महात्मा वजीर अमीर प्रेसिडेंट आदि हैं, वो तो उनको भी उत्तम कहेंगे, परंतु नहीं, ये तो कलयुगी भ्रष्टाचारी दुनिया पुरानी दुनिया है, पतित दुनिया में पावन एक भी नहीं। बाबा क्या कहेंगे, ये उत्तम नहीं है, ये इस पतित दुनिया में भ्रष्टाचारी दुनिया में एक भी पावन नहीं। अभी तुम संगम युगी बनते हो। वो लोग पतित पावनी पानी को समझते हैं, उनको तो ये भी नहीं पता कि पावन और पतित का अंतर क्या, कौन पतित बना है, इसलिए शरीर को धोकर समझते हैं कि पावन बन जाएंगे। सिर्फ गंगा नहीं, जो भी नदियां हैं, जहां भी पानी देखते हैं, समझते हैं पानी पावन करने वाला है। ये बुद्धि में बैठा हुआ है, क्योंकि भक्ति मार्ग में ये बातें बुद्धि में जैसे अंदर तक बैठ गई हैं। कोई कहाँ कोई कहाँ जाते हैं, है ना, सबके अपनी नदियों में भी श्रद्धा है। कोई किसी नदी को समझते ये पवित्र बनाने वाली, कोई किसी में, मतलब पानी में स्नान करने जाते हैं, परंतु पानी से तो कोई पावन हो ना सके, है ना। कोई क्यों पावन ना हो सके? क्योंकि आत्मा जो पतित बनी है उसके लिए तो कहते हैं पानी भिगो नहीं सकता, तो जब आत्मा को पानी छू भी नहीं सकता तो पावन कैसे बनाएगा? अगर पानी में स्नान करने से पावन हो जाते, फिर तो इस समय सारी सृष्टि पावन होती, क्योंकि नलों में भी जो पानी आ रहा है वो तो नदियों से ही आ रहा है। इतने सब पावन दुनिया में होने चाहिए। और जब पावन बन गए तो बड़ी बात समझने की ये है, पावन बन गए तो पति दुनिया में क्यों रहे, फिर तो पावन दुनिया में चले जाना चाहिए।
ये तो पुरानी रस्म चली आती है, ये तो बस रिवाजन, पानी में नहाना, समझना ये पतित पावनी गंगा है, ये रस्म चली आती है। सागर में भी सारा किचड़ा आदि जाकर पड़ता है, फिर वो पावन कैसे बनाएगा? आजकल तो ये भी सोचने की बात है, आत्मा तो छोड़ो, शरीर भी पावन बनता है या नहीं पानी में स्नान करके। पावन तो बनना है आत्मा को, इसके लिए तो परम पिता चाहिए जो आत्माओं को पावन बनाए, क्योंकि आत्मा को पानी तो छू नहीं सकता, पानी भिगो नहीं सकता। इसीलिए पावन जब आत्मा को बनना है तो कौन चाहिए? परमात्मा, जिसका, जिसकी महिमा है पतित पावन। तो तुमको समझाना है पावन होते ही सतयुग में है, पतित होते हैं कलयुग में। अभी तुम संगम युग पर हो, है ना। सबको ये सारे ये ज्ञान की बातें हैं, पतित और पावन का अंतर। फिर वो समझते हैं हमेशा पावन पतित इकट्ठे होते हैं, लेकिन बाबा हमें बहुत सुंदर बात समझाते, सतयुग त्रेता पावन होते हैं तो पतित नहीं, और द्वापर कलयुग से पतित होते हैं तो एक भी पावन नहीं। फिर बाबा कहते हैं अभी संगम युग पर हो तुम, जब ना न पावन हो और पतित दुनिया से निकाल पावन बनाने बनने की यात्रा पर बाबा ने तुम्हें बिठाया है। <coughs> तो संगम युग पर पतित से पावन होने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो। तुम जानते हो हम शूद्र वर्ण के थे, अब ब्राह्मण वर्ण के बने हैं। शिव बाबा प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा बनाते हैं। शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के तन में प्रवेश कर हमें मुख से गीता ज्ञान सुनाकर अडॉप्ट कर कर शूद्र से ब्राह्मण बनाते हैं। हम हैं सच्चे सच्चे मुख वंशावली ब्राह्मण, वो है कुख वंशावली। दुनिया में ब्राह्मण कौन होते हैं? ब्राह्मण का बच्चा ब्राह्मण। लेकिन यहाँ तो शिव बाबा ने हमें ब्रह्मा मुख से अडॉप्ट किया तो हम ब्राह्मण हैं, उसे कहेंगे मुख वंशावली। और वो है कुख वंशावली। प्रजापिता, तो प्रजा सारी हो गई है ना। अब बाबा कहते हैं जैसे शिव बाबा सर्व आत्माओं का परम पिता है, ऐसे साकारी सृष्टि में प्रजापिता भी सर्व मनुष्यों का है। ब्रह्मा बाबा कोई सिर्फ ब्राह्मणों का या एक धर्म का प्रजापिता नहीं है, सर्व का प्रजापिता है।
प्रजा का पिता है ब्रह्मा, वो तो ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर हो गया। आप देखो कल वृक्ष में ब्रह्मा बाबा कहाँ है? बिल्कुल नीचे। हर धर्म का साकारी सृष्टि में हर धर्म का great great grandfather Brahma Baba है। ज़रूर वो था, फिर कहाँ गया? पुनर्जन्म तो लेते हैं ना। तो ये जो ब्रह्मा बाबा का पार्ट इस समय चलता, फिर ब्रह्मा बाबा भी पुनर्जन्म लेते। ये तो बच्चों को बताया है ब्रह्मा भी पुनर्जन्म लेते हैं। एक शिव बाबा को छोड़ हर देवात्मा, धर्मात्मा, महात्मा सब पुनर्जन्म लेते हैं। ब्रह्मा और सरस्वती, माँ और बाप, वही फिर महाराजा महारानी लक्ष्मी नारायण बनते हैं, जिसको विष्णु कहा जाता है। <coughs> तो ब्रह्मा बाबा और मम्मा सरस्वती का पुनर्जन्म कैसे होता? न, न श्री नारायण श्री लक्ष्मी के रूप में, उन्हीं का कंबाइंड स्वरूप विष्णु दिखाते हैं। तो बाबा कहते वही फिर चौरासी जन्मों के बाद आकर ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं, है ना। देखो वही विष्णु सो फिर ब्रह्मा बनते हैं, फिर वही ब्रह्मा सरस्वती जो लक्ष्मी नारायण बनेंगे अभी, वो चौरासी जन्मों के बाद फिर आकर ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं। ये राज तो समझाया है, कहते भी हैं जगत अम्बा, तो सारे जगत की माँ हो गई। इसीलिए जगत अम्बा और प्रजापिता ब्रह्मा को सभी मानते हैं ना। हर धर्म में मात पिता का गायन होता है, आदम बीबी, एडम ईव, है ना, ब्रह्मा सरस्वती, हर धर्म में अरब अलग अलग नामों से गायन होता है। लौकिक माँ तो हर एक की अपने अपने घर में बैठी है, परंतु जगत अम्बा को कोई जानते ही नहीं, गायन करते हैं पर वो कौन है नहीं पता। तो संगम युग में जैसे हमारा परिचय परम पिता परमात्मा शिव बाबा से होता है, ऐसे ही प्रजापिता ब्रह्मा और जगत अम्बा मम्मा से भी परिचय होता है। ऐसे ही अंधश्रद्धा से दुनिया वाले तो कह देते हैं, जानते कोई को भी नहीं है, जिसकी पूजा करते हैं उनके ऑक्यूपेशन को नहीं जानते, उनका नाम रूप देश काल है ना, गुण कर्तव्य कुछ नहीं जानते। अभी तुम बच्चे जानते हो रचयिता है ऊंचे ते ऊंच। ये उल्टा झाड़ है, कहाँ है उल्टा झाड़? परम धाम में। इनका बीज रूप ऊपर में है। बाप को ऊपर से नीचे आना पड़े तुमको पावन बनाने।
तुम बच्चे जानते हो बाबा आया हुआ है हमको इस सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देकर फिर उस नई सृष्टि का चक्रवर्ती राजा रानी बनाते हैं, है ना। अब हम सब कुछ समझते हैं बाबा क्यों आए हैं और क्या वर्षा दे रहे हैं। बुद्धि में रहता है कि बाबा हमें आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाकर विश्व महाराजन विश्व महारानी बना रहे हैं। इस चक्र के राज को दुनिया में तुम्हारे सिवाय और कोई नहीं जानते। अंडरलाइन करना, ये चक्र का राज कि हम ही सो देवता सो क्षत्रिय सो वैश्य सो शूद्र सो ब्राह्मण फिर सो देवता बनते। ये चक्र, इसका राज कोई भी दुनिया में नहीं जानते। वो तो पता नहीं क्या कहते, बंदर थे, ये थे, वो थे। बाप कहते फिर पाँच हजार वर्ष बाद आकर तुमको सुनाऊंगा। ये ड्रामा बना बनाया है, है ना। और हर कल्प हम भूलते हैं, फिर बाबा आकर याद दिलाते हैं। ड्रामा के क्रिएटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर्स और ड्रामा के आदि मध्य अंत को ना जाने तो उनको बेअक्ल कहेंगे ना। लेकिन वंडरफुल बात है जो पूरे कल्प हम बेअक्ल ही रहते हैं। बस इस समय हम नॉलेजफुल, मास्टर नॉलेजफुल बाबा के द्वारा बनते हैं। बाप कहते हैं पाँच हजार वर्ष पहले भी हमने तुमको समझाया था, तुमको अपना परिचय दिया था जैसे अब दे रहे हैं, तुमको पवित्र भी बनाया था जैसे अब बना रहा हूँ। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। ये सबसे बड़ी विधि है जो बाबा हमें सिखाते हैं। वही सर्वशक्तिवान पतित पावन है। बाबा में सब शिफ्तें समाई हुई हैं। बाबा सब कुछ देने वाला है। बस बाबा से सब कुछ लेने के लिए आत्मा समझ बाप को याद करना है। बाबा पतित पावन भी है, सर्वशक्तिवान भी है, शांति सागर भी है, स्नेह सागर भी है। लेकिन बाबा से झोली भरेगी कब? जब अपने को आत्मा समझ बाप को याद करेंगे। तो बाबा कहते हैं गायन भी है, अंत काल जो फला सिमरे है ना, कहते हैं अंत काल का महत्व है कि जो जिसको याद करता है वैसी योनि में जाता है। तो बाबा कहते चलो बनेंगे तो मनुष्य ही, लेकिन कब आएंगे, क्या पद पाएंगे, वो सब कुछ अंत काल की अवस्था पर है। वल वल अर्थात घड़ी घड़ी ऐसी योनि में जाए। अब इस समय तुम जन्म तो लेते हो परंतु सूकर कुकर कुत्ते बिल्ली नहीं बनते हो। बाबा कहते कोई सूकर कुकर या कुत्ते बिल्ली बनने की बात यहाँ पर नहीं है। बात है कि अंत की अवस्था के आधार से अगला जन्म मिलेगा, मिलेगा तो मनुष्य का ही, लेकिन किस युग में मिलेगा, किस पद पर मिलेगा, किस समय पर आएंगे, वो सब कुछ अपने अंत की अवस्था पर है। <clears throat> अभी बेहद का बाप आया हुआ है, कहते हैं मैं तुम सभी आत्माओं का बाप हूँ। ये सब काम चिता पर बैठ काले हो गए हैं, इनों को फिर ज्ञान चिता पर चढ़ाना है, है ना। और ज्ञान चिता पर इतना जल्दी चढ़ते नहीं है, है ना। विचार सागर मंथन सालों तक चलता नहीं है। क्यों? क्योंकि काम चिता पर इतना चढ़े हैं, काले हो गए हैं कि ज्ञान चिता पर चढ़ने में समय लगता है। तुम अब ज्ञान चिता पर चढ़े हो, ज्ञान चिता पर चढ़ फिर विकारों में जा ना सके, है ना। क्योंकि ज्ञान चिता पर चढ़े माना ज्ञान नॉलेजफुल है ना, नॉलेजफुल तो विकारी कर्म कर ना सके। प्रतिज्ञा करते हैं हम पवित्र रहेंगे। बाबा कोई वो राखी नहीं बंधवाते हैं ना। बाबा कहते हैं ये तो अंदर प्रतिज्ञा करने की बात है, धागे का की क्या बात है। ये तो भक्ति मार्ग का रिवाज चला आता है। भक्ति मार्ग में तो कोई बात याद भी रखनी हो तो गांठ बांधेंगे। अब बाबा कहते बुद्धि में गांठ बांधो, वैसे गांठ बांधने से क्या होगा। वास्तव में यह है इस समय की बात। तुम समझते हो पवित्र बनने बिगर पूरा पावन दुनिया का मालिक कैसे बनेंगे। तो समझ से हम पवित्रता का व्रत लेते हैं, प्रतिज्ञा करते हैं, रक्षाबंधन बांधते हैं, क्योंकि ज्ञान चिता पर चढ़ते हैं तो फिर पावन बनने की प्रतिज्ञा करते हैं। समझ में आ जाता है पवित्र बनेंगे तो पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे। फिर भी पक्का कराने के लिए बच्चों से प्रतिज्ञा कराई जाती है। कोई ब्लड से लिख कर देते हैं, कोई कैसे लिखते हैं, बाबा आप आए हैं, हम आपसे वर्षा ज़रूर लेंगे। निराकार साकार में आते हैं ना, जैसे बाप परम धाम से उतरते हैं वैसे तुम आत्माएं भी उतरती हो। अब बाबा देखो कितना अच्छा सुनाते कि सिर्फ मैं अवतरित नहीं होता, मैं तो संगम युग में अवतार लेता हूँ, आता हूँ, परमधाम से उतरता हूँ, लेकिन तुम भी तो इस तन में अवतरित हो ना। ये तन कोई तुम्हारा थोड़ी है, तुम भी परमधाम से उतरते हो, ये तन यहाँ धारण करते हो।
ऊपर से नीचे आती हो पाठ बजाने, ये तुम समझते हो ये सुख और दुख का खेल है, और हमने इस सुख और दुख के खेल में अनेक चोले लिए, अनेक पाठ बजाए। आधा कल्प सुख आधा कल्प दुख है। बाप समझाते तीन चौथाई से भी तुम जास्ती सुख भोगते हो। बाबा हमें कहते हैं ऐसा नहीं कि आधा कल्प सुख आधा कल्प दुख है तो आधा आधा भोगते। बाबा कहते द्वापर युग में भी बहुत अच्छे अवस्था में थे, ये तो अंत में दुख भोगते हो। आधा कल्प के बाद भी तुम धनवान थे, कितने बड़े मंदिर आदि बनवाते हैं, है ना। तो द्वापर युग में हम ही ने मंदिर बनवाए तो समझ में आता है कि धनवान तो उस समय भी थे। दुख तो पीछे होता है जब बिल्कुल तमोप्रधान भक्ति बन जाती है। बाप ने समझाया है तुम पहले पहले अव्यभिचारी भक्त थे, माना एक शिव बाबा की पूजा करते थे, सिर्फ एक की भक्ति करते थे। जो बाप तुमको देवता बनाते हैं, सुख धाम ले जाते हैं, उनकी ही तुम पूजा करते थे। देखो बाबा इस समय हमारे को देवता बनाते हैं, सुखधाम ले जाते हैं, तो आत्मा इस स्मृति के आधार से द्वापर युग में जैसे ही दुख देखती है तो अनायास ही बाबा के मंदिर बनाती है और फिर पूजने लगती है ना। सोमनाथ का मंदिर पहले पहले बनाते हैं, फिर बाद में व्यभिचारी भक्ति शुरू होती है। और बाबा ने तो पूरा भक्ति का हमें बताया है कि शिव बाबा के बाद किस प्रकार हम व्यभिचारी, व्यभिचारी माना एक से ज़्यादा की भक्ति में जाते हैं। पहले एक की पूजा, फिर देवताओं की पूजा करते थे। अभी तो पांच भूतों के बने हुए शरीरों की पूजा करते हैं। अभी तो क्या है, सन्यासी गुरुओं के भी पांव धोकर पी लेते हैं, है ना। देवताओं की मूर्तियों की भी बात नहीं रही, पतित शरीरों को भी पूज लेते हैं। चैतन्य की भी तो जड़ की भी पूजा करते हैं, है ना। आप सोचो, पतित चैतन्य शरीरों की भी पूजा कर लेते हैं। पांच तत्वों के बने हुए शरीर को देवताओं से भी ऊंच समझते हैं। देवताओं को तो सिर्फ ब्राह्मण हाथ लगाते हैं, तुम्हारे तो ढेर के ढेर गुरु लोग हैं, है ना। सोचो, है ना। और उन गुरुओं के पीछे बिल्कुल पड़े रहते हैं। ये बाप बैठ बताते हैं, ये दादा भी कहते हैं हमने भी सब कुछ किया। ब्रह्मा बाबा अनुभव सुनाते हैं, भिन्न भिन्न हठ योग आदि, कान नाक मोड़ना आदि सब कुछ किया, आखिरी सब कुछ छोड़ देना पड़े, है ना। फिर जब समझ में आता है तो छूटती है भक्ति।
ये वो धंधा करे या ये धंधा करे, पिनकी आती रहती थी, सुस्ती आती, तंग हो जाता था। प्राणायाम आदि सीखने में बड़ी तकलीफ होती है, अयथार्थ विधि है, उसमें कोई सुख तो होता नहीं। आधा कल भक्ति मार्ग में थे, अभी मालूम पड़ता है। अभी देखो बाबा कहते सहज राजयोग। क्यों सहज है? क्योंकि यथार्थ है, तो इस राजयोग से शक्ति मिलती है, तो ये मुश्किल नहीं है। लेकिन अयथार्थ विधि में तो बहुत थकान होती है। बाप बिल्कुल एक्यूरेट बताते हैं। वो कहते हैं भक्ति परंपरा से चली आती है, है ना, कहते हैं अनादिकाल से, लेकिन बाबा कहते नहीं, द्वापर युग से शुरू होती। अब सतयुग में भक्ति कहाँ से आई? मनुष्य बिल्कुल समझते नहीं है, मूढ़ बुद्धि है ना। सतयुग में तो ऐसे नहीं कहेंगे, सतयुग में तो ऐसे नहीं कहेंगे कि मूढ़ बुद्धि है, उसमें तो पारस बुद्धि है। बाप कहते मैं हर पाँच हजार वर्ष बाद आता हूँ, शरीर भी उनका लेता हूँ जो अपने जन्मों को नहीं जानते हैं, है ना। कौन? ब्रह्मा बाबा, जो चौरासी जन्म लेकर भूल गए कि मैं ही ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा बनता। यही नंबर वन जो सुंदर था वही अब श्याम बन गया है। अब समझा ब्रह्मा बाबा का तन ही क्यों लेते, क्योंकि वही नंबर वन सुंदर से नंबर वन श्याम बने हैं, तो अभी फिर उन्हीं को नंबर वन बनना है सुंदर ड्रामा अनुसार, इसीलिए उसी तन का आधार लेते हैं। आत्मा भिन्न भिन्न शरीर धारण करती है, तो बाप कहते हैं जिसमें मैं प्रवेश करता हूँ उसमें अभी बैठा हूँ। क्या सिखलाने? जीते जी मरना। मूल बात बाबा क्या सिखलाते हैं? जीते जी मरना, क्योंकि अंत की अवस्था का बहुत महत्व है। और जीते जी मरेंगे तब तो अंत में खूने नाहक खेल में भी हमारा, जैसे हमारी अवस्था ऐसी होगी कि साक्षी होकर चले गए, उस, उस दृश्य का सेक नहीं लगा। इस दुनिया से तो मरना है ना, अभी तुमको पवित्र होकर मरना है, है ना। पहले पवित्र बन जाए फिर शरीर छूटे, तो शरीर छूटते वक्त अवस्था खराब नहीं होगी। मेरा पाठ ही पावन बनाने का है, तुम भारतवासी बुलाते ही हो हे पतित पावन। और कोई ऐसे नहीं कहते हे लिबरेटर, दुख की दुनिया से छुड़ाने के लिए आओ। ये सब महिमा हम गाते हैं क्योंकि हमें स्मृति है ना कि बाबा ने कल पहले ये सारे कर्तव्य हमारे लिए किए हैं।
सब मुक्ति धाम में जाने के लिए ही मेहनत करते हैं। हम कहते हैं हमें सुख की दुनिया में लेकर जाओ। भारत में ही होता है, भज गोविंद चलो वृंदावन, है ना, या हमें दुख हर कर सुख धाम में लेकर जाओ। तुम बच्चे फिर पुरुषार्थ करते हो सुख धाम के लिए, वो है प्रवृत्ति मार्ग वालों के लिए, है ना। सुख धाम के लिए पुरुषार्थ कौन करते? भक्ति में होता सुख धाम के लिए, कहते सुख चाहिए, वो होता है प्रवृत्ति मार्ग में। निवृत्ति वाले तो जो घर बार छोड़कर संन्यास में जाते वो तो सुख की दुनिया को मानते ही नहीं, वो तो कहते बस यहाँ से चक्र से छूट जाना है। तुम जानते हो हम प्रवृत्ति मार्ग वाले पवित्र थे, सतयुग में भी पवित्र गृहस्थ आश्रम था। तुम अभी फील करते हो कि अभी हम सबको जानते हैं, है ना, सारा सतयुग से लेकर जो भी पार्ट बचता है वो सब हम जानते हैं। तो बाबा कहते हैं शिव बाबा हम सबको, बाबा कहते हैं, आ, तो बाबा कहते हैं कि वो है प्रवृत्ति मार्ग वालों के लिए। तुम जानते हो हम प्रवृत्ति मार्ग वाले पवित्र थे, फिर अपवित्र बने। प्रवृत्ति मार्ग वालों का काम निवृत्ति मार्ग वाले कर ना सके, है ना, क्योंकि प्रवृत्ति मार्ग वाले गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र रहते, लेकिन निवृत्ति मार्ग वाले तो मानते हैं गृहस्थ व्यवहार में आग कपूस इकट्ठे रहे और आग ना लगे हो नहीं सकता, तो तो घर बार छोड़ देते हैं। यज्ञ तप दान आदि सब प्रवृत्ति मार्ग वाले करते हैं। तुम अभी फील करते हो अभी हम सबको जानते हैं, शिव बाबा हम सबको घर बैठे पढ़ा रहे हैं, है ना। कितना वंडरफुल है कि दुनिया में तो कितने धक्के खाए, लेकिन शिव बाबा तो हमें कहते हैं ना घर बैठे भगवान मिलता है, तो ये घर बैठे बाबा पढ़ाते हैं। बेहद का बाप बेहद का सुख देने वाला है, उनसे तुम बहुत समय के बाद मिलते हो तो प्रेम के आंसू आते हैं, है ना। कई होते हैं बाबा के पास आते हैं ना तो आंखों से आंसू रुकते नहीं, प्रेम के आंसू। बाबा कहने से रोमांच खड़े हो जाते हैं, ओहो बाबा आया है हम बच्चों की सर्विस में। बाबा हमको इस पढ़ाई से गुलगुल बना कर ले जाते हैं ना। बाप को याद करो, बाप जो बना रहे हैं उसे याद करो, खुशी और नशे का पारा चढ़ जाता। इस गंदी छी छी दुनिया से हमको ले जाएंगे अपने साथ। भक्ति मार्ग में तुम्हारी आत्मा कहती थी बाबा आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे, कहा है कि नहीं?
हम आपके ही बनेंगे, दूसरा कोई नहीं। नंबरवार तो है ही, सबका अपना अपना पार्ट है। तो बाबा कहते तुमने कहा ना हम आप पर बलिहार जाएंगे, वारी जाएंगे, एक आपके बनेंगे, तो अब बनो। कोई तो बाप को बहुत प्यार करते हैं जो स्वर्ग का वर्षा देते हैं। सतयुग में रोने का नाम नहीं होता। हाँ, सतयुग में रोने का नाम नहीं होता। रोना क्या होता है? मन का, मुख का कोई भी रोना नहीं होता। यहाँ तो कितना रोते हैं सारे दिन ना, आंखों से भी रोते हैं, कंप्लेंट मुख से निकलती है, हर बात में ये ठीक नहीं वो ठीक नहीं, बहुत रोते हैं। जब स्वर्ग में गया तो फिर रोना क्यों चाहिए और ही बाजा बजाना चाहिए, है ना। दुनिया में तो जब शरीर छूटता है एक तरफ कहेंगे स्वर्गवासी हुआ, दूसरी तरफ रोते रहेंगे। वहाँ तो बाजा बजाते हैं, खुशी से शरीर छोड़ देते हैं। ये रस्म भी शुरू यहाँ से होती है। संगम युग में बाबा हमें खुशी से शरीर छोड़ना सिखाते हैं। अभी बाबा हमें किस चीज़ के लिए तैयार कर रहे हैं कि जब अंत में शरीर छूटे तो खुशी से छूटे, आत्मा अपने सुख स्वरूप में बाबा की याद में शरीर छोड़े। यहाँ तुम कहेंगे हमको अपने घर जाना है, वहाँ तो समझते हो पुनर्जन्म लेना है। तो बाप सब बातें समझा देते। वहाँ भी जब सतयुग में शरीर छूटता है तो थॉट क्या रहता आत्मा का कि अब हम जाएंगे और नया सतोप्रधान शरीर लेंगे। और यहाँ जब शरीर छोड़ेंगे तो अंत में क्या होगा, अब घर जाते हैं, बाबा के पास जाते हैं, तो कितना खुशी से शरीर छोड़ेंगे। ये बाबा कहते हैं, ये सब बातें बाबा समझा देते हैं। भ्रमरी का मिसाल भी तुम्हारा है, भ्रमरी भू भू कर है ना आप समान बनाते। तुम ब्राह्मणिया हो, विष विष्ठा के कीड़ों को तुम भू भू करती हो। तुमको तो बाप कहते हैं इस शरीर को भी छोड़ देना है, अभी ही बुद्धि से छोड़ दो, जीते जी मरना है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, अब हमको वापस जाना है, बस अंदर धारण हो जाए, अब बस ये पाठ पूरा कर घर जाना है। तो शरीर छोड़ने की खुशी जैसे है ना कायम रहेगी। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है, देह को भूल जाओ। बाप तो बहुत मीठा है, कहते मैं तुम बच्चों को विश्व का मालिक बनाने आया हूँ। तो बाप की याद में तो वर्षे का मिठास भी समाई हुई है। बाबा को याद करते तो लगता है बाबा तो मुझे विश्व का मालिक बना रहे हैं। आप शांति धाम और सुख धाम को याद करो, अल्फ और बे है ना, बाबा को याद करो और वर्षे को याद करो। ये है दुख धाम, शांति धाम हम आत्माओं का घर है। हमने पाठ बजाया, अब हमें घर जाना है।
वहाँ ये छी छी शरीर नहीं रहता है। अभी तो ये बिल्कुल ही जड़जड़ीभूत शरीर हो गया। ऐसे शरीर से भी क्या अभी इतना लगाव रखना है। अब हमको बाप सम्मुख बैठ सिखलाते इशारे में, है ना। देखो बाबा कमरे में भी बैठते हैं बाबा के सामने, है ना, भले चित्र है अभी, लेकिन ऐसा इशारे में बाबा जैसे ब्रह्मा बाबा शिव बाबा को याद कर रहे हैं, ऐसे हमें भी सिखा रहे हैं कि अब बस बाबा को याद कर घर जाना है। मैं भी आत्मा हूँ, तुम भी आत्मा हो। मैं शरीर से अलग होकर तुमको भी वही सिखलाता हूँ। तुम भी अपने को शरीर से अलग समझो। अभी घर जाना है, यहाँ तो रहने का अभी नहीं है, है ना, जाना ही है, ये तो निश्चित है। ये भी जानते हो अभी विनाश होना है। भारत में रक्त की नदियाँ बहेंगी, फिर भारत में ही दूध की नदियाँ बहेंगी। यहाँ सब धर्म वाले इकट्ठे हैं, सब आपस में लड़ मरेंगे। बाबा कहते सब आपस में लड़ मरेंगे और तुम अंतमते सोगति को पा जाएंगे। ये पिछाड़ी का मौत है। पाकिस्तान में क्या-क्या होता था, बड़ी कड़ी सीन थी, और उस समय तो इत-, ऐसे विनाश की सामग्री भी नहीं थी जो आज है। कोई देखे तो बेहोश हो जाए, पर उस समय भी कोई देखता तो बेहोश हो जाता। अभी बाबा तुमको मजबूत बनाते हैं, शरीर का भान भी निकाल देते हैं। बाबा ने देखा बच्चे याद में नहीं रहते हैं। हाँ ठीक कह रहे हैं बाबा, बहुत कमज़ोर हैं, इसीलिए सर्विस पे नहीं बढ़ती। घड़ी घड़ी दिखते हैं बाबा याद भूल जाती है, बुद्धि लगती नहीं है, है ना। देखो बाबा को भी समझते रू रिहान कर रहे हैं, लेकिन ये कोई रू रिहान है, याद भूल जाती है। बाबा क्या कहेंगे, विश्व का मालिक बनाने वाले बाप को याद नहीं कर सकते। बाबा कहते योग अक्षर छोड़ दो, विश्व की बादशाही देने वाले बाप को तुम भूल जाते हो। आगे भक्ति में बुद्धि कहीं और तरफ चली जाती थी तो अपने को चुटकी काटते थे। बाबा कहते तुम आत्मा अविनाशी हो, सिर्फ तुम पावन और पतित बनते हो, बाकी आत्मा कोई छोटी बड़ी नहीं होती है। तो बाबा कहते अब अपने लिए पुरुषार्थ कर पतित से पावन बन, पावन दुनिया का मालिक बनना ही है, है ना। बाबा ने कहा ना अपने हाथ की लाज रखो कल। तो बाबा कहते अपनी अपनी तकदीर की जिम्मेवारी लो, है ना। ऐसे याद नहीं रहती, याद नहीं रहती, भक्ति में भी चुटकी काटते थे, अभी भी अटेंशन प्लीज़ करके अपने को चलाओ। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार, अपने आप से बातें करो। ओहो, बाबा आया है हमारी सर्विस में, वो हमें घर बैठे पढ़ा रहे हैं। बेहद का बाबा बेहद का सुख देने वाला है, उनसे हम अभी मिले हैं। ऐसे प्यार से बाबा कहो और खुशी में प्रेम के आंसू आ जाएं, रोमांच खड़े हो जाएं। ये रूह रिहान सिखा रहे हैं बाबा हमें। दूसरे पॉइंट, अब वापस घर जाना है, इसलिए सबसे ममत्व निकाल जीते जी मरना है। इस देह को भी भूलना है, इससे अलग होने का अभ्यास करना है। वरदान है बीती हुई बातों व वृत्तियों को समाप्त कर संपूर्ण सफलता प्राप्त करने वाली स्वच्छ आत्मा भव। बाबा कहते हैं जब हम किसी से मिलते हैं तो पिछली बार जो उनके साथ बात हुई उस आधार से हमारी वृत्ति में कुछ हमने पकड़ा हुआ है उनके प्रति, तो उस बात को चेक और चेंज कर ले, तभी जाकर इस बार जब आपकी उनसे मुलाकात हो, बात हो, तो उस संपर्क में आपको सफलता मिलेगी। अगर पुरानी बातों को वृत्ति में धारण कर इस बार भी मिलेंगे तो पिछली ही बार की जो बात है वही इस बार भी चलती रहेगी। सेवा में स्वच्छ बुद्धि, स्वच्छ वृत्ति और स्वच्छ कर्म सफलता का सहज आधार है। कोई भी सेवा का कार्य जब आरंभ करते हो तो पहले चेक करो कि बुद्धि में किसी आत्मा की बीती हुई बातों की स्मृति तो नहीं है। उसी वृत्ति दृष्टि से उनको देखना, उनसे बोलना, इससे संपूर्ण सफलता नहीं हो सकती और सेवा संगठन में होती है। अगर ऐसे वृत्ति दृष्टि को पुरानी बातों से मैला रखेंगे तो संगठन से सफलता नहीं होगी। इसीलिए बीती हुई बातों को को व वृत्तियों को समाप्त कर स्वच्छ आत्मा बनो, तभी संपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। स्लोगन है, जो स्व परिवर्तन करता है विजय माला उसी के गले में पड़ती है।
क्योंकि स्वपरिवर्तन आधार है। स्वपरिवर्तन करेंगे तभी तो विश्व परिवर्तन करने की हमारे अंदर योग्यता या सर्विसेबिलिटी या ताकत होगी। जिसका अपना परिवर्तन नहीं हुआ, उस वो विश्व परिवर्तन जाए भी तो वो विश्व परिवर्तन में सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए विश्व परिवर्तन का आधार स्वपरिवर्तन है और विश्व परिवर्तन करने वाले के गले में ही सफलता की माला पड़ेगी। अच्छा, ओम शांति।